Hey guys welcome back to my channel this is Antima I hope so कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और मैं अभी एक्चुअली आज हम लोग जा रहे हैं देखने के लिए टुडे संडे तो हम लोग जा रहे हैं दृश्यम देखने। Drishyam 2 Review भी काफ़ी अच्छा है फ़र्स्ट मूवी भी काफ़ी अच्छी है तो हमें लगा देखना चाहिए। तो चलिए, जो भी होगा रिव्यू कैसी है वो मैं आपसे शेयर करूँगी और आपने देखी है, आपको पता ही होगा। तो अब आपसे मिलूँगी मैं थोड़ी देर में। तो देखिए गाइज़ आज हम निकल रहे हैं कैब से क्योंकि आज था संडे और संडे को डब्ल्यू टी पी हो, चाहे कहीं भी हो या फिर कोई भी शहर, मुझे लगता है इतनी भीड़ होती है और मेरे हस्बैंड के पाँव में थोड़ा दर्द था और मैं ड्राइव नहीं कर सकती भीड़ में भैया, इतने परफेक्ट ड्राइवर हम नहीं हैं। तो आज पहली बार मेरे हस्बैंड ने खुद ही कहा आज कैब से चलते हैं। मैंने उन्हें एकदम शौक भी देखा, मैंने कहा कैब से? बोला हाँ यार बहुत भीड़ होती है और वहाँ बेसमेंट में पार्किंग, इतना लफड़ा टाइम वेस्ट होता है तो क्या दिक्कत है। मैंने कहा ओके गुड। तो हम रेडी हो गए और देखिए हर चीज़ का एक्सपीरियंस लेना चाहिए। तो हम निकल रहे हैं कैब से और थोड़ी थोड़ी सर्दी शुरू हो गई, इतनी नहीं, आप देख सकते हो कॉटन के सूट में ही मैं घूम रही हूँ, एलर्जी अभी तक कंटिन्यू है तो इतनी तो नहीं, बट येस ओके ओके सुबह शाम वाली सर्दी आ गई है। और फाइनली हम आप देख ही पा रहे हैं सामने पहुंच गए हैं और यहीं से आपको दिख जाएगी भीड़। और ये तो कुछ भी नहीं थी बॉस, अंदर जो भीड़ थी, हाय राम भगवान बचाए। मतलब मेरे को ऐसा लगता है कि मैं कुछ ज़्यादा वीआईपी हो गई हूँ और मुझे भीड़ बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती। मेरे हस्बैंड कहते हैं <laughs> तेरे लिए अलग से मॉल खुलवाए, आप पब्लिक प्लेस पे पब्लिक तो होगी, यस I agree. तो ये दोनों संग संग चल रहे थे और इनको कोई मतलब नहीं होता है जी कि आप चाहे फ़ोटो क्लिक करो तो ठीक, ये इंजॉय करते हैं और मुझे बड़ा अच्छा लगता है मेरे हस्बैंड और मेरी बेटी का नेचर कि उन्हें दीन दुनिया से कोई मतलब नहीं है, ना कैमरों के पीछे भागते हैं, बट मैं भागती रहती हूँ तो मैं इनको रोक रोक के पिक क्लिक्स करती रहती हूँ। खैर ज़रूरी है यादें इकट्ठी करने भी, इंसान बदलता रहता है वक्त के साथ, यादों को देख के मुस्कुराता है। तो ये अब हम एंटर हो गए हैं डब्ल्यू टी पी में। डब्ल्यू टी पी जो है जयपुर का और शायद इंडिया का सेकंड लार्जेस्ट मॉल है। अब हमको वो कॉमन लगने लग गया है क्योंकि हमने बहुत घूम लिया है। हज़ार बार आपका सर दर्द कर चुकी हूँ <laughs> ये कह कह के एक बार फिर बोलूँगी। और ये मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन होता था for the friend circle meetup, लेकिन अब दोस्त अलग अलग चले गए हैं तो मेरे को बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। सच बोलूँ तो मुझे वहाँ जाकर भी वो फील नहीं आती जो दोस्तों के साथ आती थी। खैर ये है सिनेपोलिस, ये मेरा फेवरेट रहा है हमेशा। मुझे मूवी देखनी है तो मैं सिर्फ सिनेपोलिस में देखती हूँ, कहीं और जाती हूँ तो मेरा मूड ख़राब होता है। वैसे मैं मूवी लवर बिल्कुल नहीं हूँ, पाँच छः साल दो चार साल में एक मूवी देखती हूँ, लेकिन ठीक है। तो दृश्यम जो है वो देखने वाली मूवी थी, थोड़ी सी अलग हटके। मुझे लव स्टोरी, फाइटिंग ये सब पसंद नहीं आती है। तो जाते ही भैया आपको पता ही है टीनेज वाले बच्चे हैं, दृश्यम देखने गए हैं, सोशल मीडिया पे अपडेट ना करेंगे तो मूवी के पैसे वसूल नहीं होते हैं। तो ये सीन चल रहा है। फिर वेटिंग चल रही थी, तीन ओडी है एक्चुअली, मतलब सिनेपोलिस में हमारा ओडी थ्री में था। दृश्यम ऊंचाई लग रही थी और ये आदि पुरुष लग रहा था। मैंने कहा चलो जी जब तक थोड़ा शूट किया जाए, वेटिंग हो रही थी जब तक। और मेरे पतिदेव कैमरा देखते ही उनका इतना शाय नेचर है, उन्हें अन ईजी फील होता है, फिर मैं घुमा देती हूँ कैमरा। <laughs> तो देखिए ओडी थ्री के बाहर भीड़ देखिएगा आप, अभी वेटिंग शुरू ही हुई थी। फोर फोर्टी फाइव का हमारा शो था। अब पब्लिक आना शुरू हुई थी और पूरा ना मतलब वहाँ पे हॉल कवर हो गया था, इतना भयंकर। रिद्धिमा को बेचारी को खड़ी खड़ी आने लग गई नींद। तो जैसे ही मैंने कैमरा घुमाया उसने उबासी लेना भी छोड़ दिया। <laughs> मैंने कहा वो बोलेगी कि हाय रे मेरी माँ, सारी जगह कैमरा <laughs> सेलिब्रेट। देखिए अब आप भीड़ का नज़ारा देखिए, इतना रश था, ट्रस्ट मी बहुत भयंकर। मतलब आफ्टर फोर इयर्स मैं इतना रश देख रही हूँ किसी मूवी के लिए, तो एक्साइटेड मैं और भी ज़्यादा एक्साइटमेंट बढ़ गया मेरा ये देखकर कि दृश्यम सच में अच्छी होगी। रेटिंग ऑफकोर्स बहुत अच्छी थी। और सच बोलूँ तो ओवर वॉइस कर रही हूँ, मूवी ऑलरेडी देख के आ चुकी हूँ। तो ये देखिए आप थोड़ा सा मूवी का सीन, यहाँ से शुरू होती है मूवी। और बस मैं थोड़ा सा बता देती हूँ, बाकी आप जाके देखिएगा कि सात साल बाद की कहानी है। दृश्यम वन आई थी 2014 में, यार ये 22 में, तो सात साल बाद ऑफकोर्स अजय देवगन जी का थोड़ा सा मतलब प्रमोशन हो गया है, वो डायरेक्टर बन गए हैं, अच्छा घर ले लिया है, बच्चे बड़े हो गए हैं, <laughs> ऐसा कुछ दिखाया है Drishyam movie में। तो सात साल बाद की कहानी है। बट येस, अगर आप अपनी फैमिली से प्यार करते हैं ना यार, तो ये मूवी देखना बनता ही है वाली। ऑफकोर्स दृश्यम वन में भी यही बताया गया है, लेकिन Drishyam 2 मतलब ऐसी मूवी मैंने आज तक नहीं देखी, तो मस्ट वॉच मूवी है, you have to go. तो ये थोड़ा सा मैंने शूट किया था। उसके बाद हुआ जी लंच। लंच में आपको पता ही है, मतलब इंटरवेल हमारे लिए लंच, स्कूल वाला लंच। तो ये हुआ इंटरवेल मूवी का। इंटरवेल में आपको पता है मूवी देखने जाओ, पॉपकॉर्न ना खाओ, कुछ ना पियो, तो आपकी मूवी कैसे कंप्लीट होगी। तो मेरे पतिदेव और बेटी लगे हैं लाइन में चूज़ करने के लिए, क्योंकि भैया रिद्धिमा बोलती है वो ही आता है, अंतिमा सिर्फ शूट के लिए रहती है और मैं तो सब खा लेती हूँ। मेरे पतिदेव जो हैं वो पॉपकॉर्न ही खाते हैं, वो बहुत ज़्यादा फूडी है नहीं। खैर हर बार हम कोल्ड ड्रिंक लेते हैं।
तो गाइस अभी हुआ है इंटरवेल और हम इंजॉय कर रहे हैं, पॉपकॉर्न वगैरह ले रहे हैं। पतिदेव हम आए हैं सेल्फी लेने के लिए, सेल्फी ले लिए अब। और इस मैडम ने सो मूवी क्यों घुमा रही हूँ कैमरा <laughs> तो इसलिए आगे का आपको घर जाके रिव्यू देंगे। चलो
अब जो क्लिप आपने देखी, अंतिमा ने कहा था कि रिव्यू बाद में देंगे, लेकिन आधा रिव्यू तो पहले ही दे चुकी है। फिर हमने लिया है कॉफ़ी मोचा, ठीक है। तो खैर ये कॉफ़ी ऑप्शन था, मैं कोल्ड ड्रिंक पीते हैं हमेशा, मुझे ना सॉफ्ट ड्रिंक्स बिल्कुल भी पसंद नहीं। तो आ, मेरे पति ने पूछा मुझसे कि भैया तुम क्या पियोगी, क्योंकि उन्हें कन्फ्यूज़न रहता है कि दो चार गालियाँ सुनाएगी बाद में कि मेरे लिए कोल्ड ड्रिंक क्यों ली, मैं पीती नहीं हूँ, सॉरी गालियाँ इन सेंस चक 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 करेंगी। <laughs> तो फिर मैंने बोला मुझे तो एक सैंडविच खिला दो। सिनेपोलिस अगर आप जाते हैं, आप जयपुर से हो या बाहर से भी आके अगर आप सिनेपोलिस जाते हो कभी मूवी देखने, वहाँ का पनीर टिक्का सैंडविच ज़रूर खाना, वन ऑफ my favourite. यकीन मानिए मैं खुद भी बहुत अच्छी मतलब खाना पकाती हूँ ऐसा मुझे लगता है, लेकिन वहाँ अगर मैं जाती हूँ तो वहाँ का पनीर टिक्का सैंडविच बहुत अच्छा लगता है, मैं खाती भी हूँ। साथ में हमने कॉफ़ी ली, मुझे सॉफ्ट ड्रिंक्स मुझे बिल्कुल भी मैं पसंद नहीं करती हूँ, तो मैंने थोड़ा सा ये इंजॉय किया। हालांकि मुझे लगता है कि ये वेस्ट ऑफ मनी है, बिल्कुल पानी के जैसा, I don't know. तो ये था जी वो सैंडविच जिसकी बातें और जिसकी चर्चा और तारीफ़ें हो रही थी। ये वो माशे पनीर टिक्का सैंडविच जो मैं खाती हूँ वहाँ का, ऑसम टेस्ट है। एक पीस खाया पेट भरा, दो पीस रिद्धिमा ने खाया।
दूसरी वो जो उसके बाहर है, और तीसरी दुनिया वो जो वो इन दोनों के बीच अपने लिए बनाता है, जिसके बिना वो जी नहीं सकता।
और ये है मूवी के लास्ट का सीन। तो अजय देवगन जी कह रहे हैं कि तीन तरह की दुनिया होती है, एक बाहर की दुनिया, एक वो जो हमें मिलती है और एक वो जो हम बनाते हैं।
मेरे लिए मेरी family वो दुनिया है।
तो ये बिल्कुल सही बात है, this is बेस्ट लाइन ever.
उनके लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ, किसी भी हद तक जा सकता हूँ, फिर कोई चाहे मुझे मतलब ही कहे या खुद गर्ज।
और इसी के साथ मूवी ख़त्म होती है and trust me I love the story. उसके बाद हम निकले, हमारा शो ख़त्म हो गया था I think पौने आठ बजे या साढ़े सात बजे, एग्जैक्ट टाइम मैंने देखा नहीं था। फिर हम वॉकिंग पे ही है, G T W T B जाओ, जी टी ना जाओ तो ऐसा हो नहीं सकता। फिर हम लोग चले जी टी, ये डब्ल्यू टी पी के बाहर का सीन है। तो उसके बाद जी टी कुछ खास काम नहीं था, लेकिन एम ही चले जाते हैं, सोचा कुछ पसंद आएगा तो ले लेंगे। रिद्धिमा को एक्चुअली बहुत दिन से शूज़ शूज़ चाहिए थे, मतलब बहुत सारे शूज़ हैं लेकिन फिर भी उन्हें पिंक कलर के पर्टिकुलर शूज़ चाहिए थे, तो हम चले गए वहाँ पर। मेरे हस्बैंड को भी कुछ देखना था तो उनको भी।
हेलो, वन टू थ्री, हेलो माइक चेक, हेलो वन टू थ्री,
तो देखिए सबसे पहले मेरे को मेरे फ़ोन का, मेरे पास actually Z flip Three है, उसका ना
hey guys, hello.
हो गया।
कवर जल्दी से नहीं मिलता, तो मुझे उसका कवर चाहिए था। जो ओरिजिनल कवर था वो थोड़ा सा टूट गया था, तो सबसे पहले हम लोगों ने वो लिया। उसके बाद था मेरे पतिदेव को चाहिए था वॉच, वो जा रहे हैं जल्दी ही शादी में, मैं बिल्कुल नहीं जा रही हूँ, रिधिमा का एग्ज़ाम है, तो वो जा रहे हैं उत्तराखंड, तो उन्हें बड़े मतलब बिग डायल वाली मतलब वॉच चाहिए थी, जो उन्हें पसंद बिल्कुल नहीं आई। पसंद आई उसकी रेट्स इतनी हाई बोल रहे थे जैसे राड़ों की वॉच हो। खैर आपको पता ही है। और दो जगह पूछी, आप यकीन मानिए डबल रेट था। तो आजकल जीटी जो है शॉपिंग के अकॉर्डिंग अलग हो गया। उसके बाद शॉपिंग घर जाके मैं दिखाऊंगी क्या लेके आए हम। आप यकीन मानिए हमें खुद भी पता नहीं था, हम ना ऑटो किया। मेरे हस्बैंड आज तक ऑटो में नहीं आते, मैंने उन्हें बोला ऑटो से चलते हैं, मैं बहुत बार आती हूँ, रिद्धिमा बहुत बार आती है, वो कभी भी नहीं आते, वो या तो कैब से या तो गाड़ी से ही, नाइन्टी परसेंट तो गाड़ी से ही। लेकिन हम बैठे, फर्स्ट टाइम हम लाइफ में मैं, रिद्धिमा और मेरे हस्बैंड ऑटो में एक साथ बैठे हैं। <laughs> हम तीनों कभी नहीं बैठे, मैं और रिद्धिमा बहुत बार बैठते हैं। बट मैं रिद्धिमा को ये कह रही थी कि हर चीज़ का एक्सपीरियंस लेना चाहिए एंड ट्रस्ट मी, जब हम ऑटो में बैठे थे तो ये सोच के नहीं बैठे थे, लेकिन जब बैठे तो मुझे ख्याल आया, मैंने मेरे हस्बैंड को कहा कि देखो ऐसा फर्स्ट टाइम हुआ है।
तो हे गाइस अभी हम घर आ गए हैं। मूवी काफ़ी अच्छी थी कि आपको देखनी चाहिए। ऐसी बॉलीवुड में काफ़ी टाइम बाद मूवी बनी है। रोना धोना लव स्टोरी ये वो मतलब दोनों दृश्यम कमाल है। स्टोरी आपको नहीं बता सकते क्योंकि अगर आप देखने जाओगे तो सस्पेंस खराब होगा। बट ये बोलूँगी कि देखनी चाहिए मस्ट वॉच वाली है। मज़ा आ गया देख के। <laughs> मैं मूवी लवर नहीं हूँ बट मुझे बहुत ही मज़ा आया। बहुत अच्छी मूवी है।
तो गाइज़ घर आ गई हूँ मैं, आपको पता ही है। अब मैं दिखाती हूँ शॉपिंग जो करके लाए। तो देखिए, जैसा मैंने कहा टेम्पर वेम्पर लगवाया था, ये मेरा पहले वाला कवर, अभी नया वाला कवर किसी दिन आपको दिख जाएगा कैमरे में। लेवेंडर कलर का लिया है। ये मेरे पतिदेव मेरे लिए लेके आए। ये माइक है ताकि आपको <laughs> अच्छी सी वॉइस हो रहा है। मैंने उन्हें बोला मेरी वॉइस पब्लिक को वैसे बहुत तेज़ जाती है, थोड़ा कम करने वाली लो। उन्होंने कहा कि आप ये ले लो। ट्रस्ट मी, मेरे हस्बैंड को मुझे कुछ चीज़ें कभी कहने की नीड नहीं पड़ी। ही नो वेरी वेल कि I love to shoot videos. मैं यूट्यूब के वीडियोज़ हैं वो कभी भी पैसे के लिए या इनकम के लिए एज ए प्रोफेशन मैंने नहीं चूज़ किया है। उन्हें पता है कि मुझे स्टार्टिंग से बहुत शौक़ है कैमरे का, पिक्स का और इसका। तो हमेशा वो जब भी जाते हैं, कभी हमने इवन टॉपिक भी नहीं किया कि I want mic और ऑल this, पर उन्होंने देखा, उन्होंने कहा दे दो। तो ये एक्चुअली अगर आपको भी चाहिए तो ये माइक है ड्यूओ, तो एटीन हंड्रेड का ये एक्चुअली है। तो एक सिंगल अगर आप लोगे तो फिफ्टीन हंड्रेड का पड़ रहा था, ये एटीन हंड्रेड का। तो एज ए ब्लॉगर ना मुझे सही लगा ड्यूओ। मेरे हस्बैंड ने कहा लो, जैसे कभी हम लोग साथ जाते हैं तो दो लोग माइक लगा लो, ये वायरलेस है ऑफकोर्स, तो इस तरीके से तो आप इसे कनेक्ट कर सकते हो। अभी आपको वॉइस में भी चेंज आ जाएगा। तो ये मेरे हस्बैंड ने मेरे लिए लिया। हमेशा वो ऐसी चीज़ देखते हैं गैजेट्स में ले लेते हैं। ये जो है पिनअप करना है, मैं आपको ऑन कैमरे में ही ना करके और चेंज करके आपको मतलब दिखाती हूँ। एक इधर तो दो सेकंड बाद जो वॉइस आएगी वो आपको मेरे कैमरे के थ्रू होगी, कनेक्ट हो जाएगा उसके थ्रू, सॉरी माइक के थ्रू। लाइट ऑन हो जाएगी, कनेक्ट हो गया है। तो इस तरीके से क्या है कि है, अब जो वॉइस आएगी ये माइक वाली आएगी, तो आप मुझे बता सकते हैं दिस इज़ कॉलर माइक. आप कॉलर पे लगा सकते हो, दो लोग एक साथ इसको यूज़ कर सकते हो। तो ये मैं अपने लिए लाई। उसके बाद जी रिद्धिमा, तो रिद्धिमा की मैं दिखाती हूँ। तो मेरी चीज़ तो आपने देख ही ली, and mic is so useful. Mic के बाद बारी आती है रिद्धिमा के जो शूज़ हमने लिए हैं, तो ये शूज़ रिद्धिमा लेके आई है। एक्चुअली वो लास्ट ईयर से ही उसको इस तरीके के स्नीकर्स चाहिए थे पिंक में, तो ये लेके आए हैं। थाउजेंड रुपीज़ के हैं, ब्रांडेड नहीं, नॉन ब्रांडेड है, पर मुझे लगता है नॉन ब्रांडेड चीज़ बहुत अच्छी होती है। वो ब्रांडेड उसको मैं रिसेंटली दिला के भी लाई थी जिंजर से, आपने देखा होगा। तो ये नॉन ब्रांडेड है, बट ये ड्रेस पे या उस पर बहुत अच्छा लगाया है। जा तो नहीं रहे अभी, और very soon we plan for a trip, so let's see, वो अलग बात है, वो आगे के आगे। तो ये लेके आए।
तो बस, तो माइक जो है वो मेरे पति ने आप कह सकते हो अपनी पसंद से मुझे दिलाया। बहुत अच्छा लेवेंडर कलर का मेरा जेड फ्लिप थ्री का कवर दिलाया, जो मैं किसी उसमें दिखाऊंगी, और रिधिमा ने शूज़ दिए। तो ये था जी बस। और आज का vlog लंबा हो गया है, बारह मिनट का, उसके लिए really sorry and thank you, और थोड़ा सा सपोर्ट देना। इसी तरीके से मैंने अपने जो ब्लॉगिंग पीरियड को छोड़ा था, थोड़ा रेस्ट लिया था, अपने आप को टाइम दिया, अपनी फैमिली के साथ स्पेंड किया, and I am feeling so refresh now. मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। तो जब आप भागदौड़ भरी ज़िंदगी से थक जाएं तो you have to take a break यार। पाँच छः दिन का ही ब्रेक लो, आपको रिफ्रेश फील होगा, you feel energetic, और फिर बहुत अच्छे से आप फिर से आ, काम कर पाओगे। तो चलो जी, आज का vlog यहीं एंड करते हैं। Bye bye, love you, love you, lots of love.